नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग CHEMISTRY देख रहे थे SSC JE और CHSL exam के लिए। तो देखिए प्रीवियस वीडियोस में हमने जो है हाइड्रोकार्बन्स के बारे में स्टडी हमने किया था और इसके पहले भी जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किए हुए CHEMISTRY के, इसके अलावा और भी जो सब्जेक्ट हमने ऑलरेडी कवर कर लिए, जैसे कि आपका ECONOMICS हो गया, BIOLOGY हो गया और GEOGRAPHY का हो गया, तो इन सभी का जो है हमने अलग से playlists बना दिया है। तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlists का लिंक मिल जाएगा, तो आप लोग वहाँ से जाके सारे वीडियोज़ को आप देख सकते हैं। इसके अलावा जितने भी सब्जेक्ट हमने कवर किए हुए हैं तो सभी का Pdf जो है तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा आपको, तो वहाँ से जाके आप लोग उसको बाई कर सकते हैं और आप लोग स्टडी करते रहिए। अब जो है क्लास हम आपको रेगुलर प्रोवाइड करते रहेंगे। और एग्जाम अभी जैसे आपका एग्जाम डेट आपका अभी जैसे टाइम होने में अभी समय है, दो महीने अप्रॉक्सीमेटली आपके पास टाइम है, तो आप लोग स्टडी कीजिए। हम पूरा जो सिलेबस है कोशिश करेंगे कवर करने का अप टू एग्जामिनेशन से पहले आपका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का लेक्चर। तो आज जो है हम लोग organic compounds के बारे में स्टडी करेंगे। तो देखिए जो organic compound जो होते हैं तो ये जो है केमिकल कंपाउंड्स के ही ये एक लार्जर क्लास होते हैं, जिसमें से कि एक जो या एक से अधिक एटम कार्बन के होते हैं और इसके साथ में बहुत सारे एटम्स होते हैं। मोस्ट कॉमनली उसमें से जैसे हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया और नाइट्रोजन हो गया, तो इनके साथ जो है कार्बन का कोवलेंट बॉन्ड रहती है इसके बीच में। तो कोई भी आप organic compound आजकल आप देखिएगा तो मोस्टली उसमें आपको कार्बन तो रहेगा ही, उसके साथ में कोवलेंट बॉन्ड बनाते हुए आपको इन्हीं सारे जो है मोस्ट कॉमनली आपको मिलेंगे, जैसे कि हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या फिर नाइट्रोजन हो गया। अब देखिए इसके पहले जो CHEMISTRY के फील्ड में जो है बहुत सारे केमिस्ट ने ट्राई किया था अपना कि जैसे organic compound को हम लोग लेबोरेटरी में ऑब्टेन करें। तो इसी संदर्भ में एक स्वीडिश केमिस्ट थे जो कि बर्जेलियस उनका नाम था, तो इन्होंने प्रपोज किया था कि यदि हमको इन सारे organic compounds का यदि हमको सिंथेसिस करना होगा प्लांट और एनिमल से, तो उसके लिए जो है एक मिस्टीरियस फोर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो वो जो फोर्स है उनका नाम इन्होंने दिया था, जिसको बोला जाता है वाइटल फोर्स। और ये जो थ्योरी है तो इसी थ्योरी को रेफर किया जाता है वाइटल फोर्स थ्योरी। तो यदि आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वाइटल फोर्स थ्योरी क्या है, तो ये एक वो मिस्टीरियस फोर्स है जैसे कि हम सिंथेसिस हमको करना होगा organic compounds को प्लांट और एनिमल्स से, तो उसके लिए फोर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो उसी फोर्स को, मिस्टीरियस फोर्स को हम लोग बोलते हैं वाइटल फोर्स थ्योरी। हालाँकि देखिए आगे क्या होता है कि ये जो वाइटल फोर्स थ्योरी था तो इससे आगे जाके एक बहुत ही ब्लो पड़ती है 1828 में, जब एक फ्रेडरिक ओलर थे जो कि ये, ये जर्मन केमिस्ट थे, इन्होंने जो है एक्सीडेंटली यूरिया को ऑब्टेन कर लिया। तो यूरिया जो है इन्होंने पहला जो इन्होंने लेबोरेटरी में ऑब्टेन किया था, जो कि यूरिया ये एक मैमल्स के जो यूरिन होते हैं तो उसमें पाए जाते हैं, लेकिन इन्होंने लेबोरेटरी में इसको ऑब्टेन कर लिया। तो इसके चलते जो है ये जो वाइटल फोर्स थ्योरी था तो इसको ब्लो लगता है आगे चल के। तो यहाँ पे ये आपका बस जैसे थ्योरी था एक छोटा सा यहाँ पे, लेकिन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जो यहाँ पे स्टडी करना है वो जो मेन मेन पॉइंट्स जैसे मेन मेन जो कॉन्सेप्ट होंगे वो हम लोग यहाँ पे सीखेंगे।
तो देखिए बहुत सारे organic compounds होते हैं, तो उनका जो है क्लासिफिकेशन जैसे कि हम पढ़ेंगे यहाँ पे इन दो ब्रॉड कैटेगरी में। देखिए जो ORGANIC COMPOUND जो होते हैं तो वो बहुत टाइप के होते हैं, जिसमें से कुछ होते हैं आपके OPEN CHAIN होते हैं, यानी कि जिसको हम लोग असाइक्लिक कंपाउंड बोलते हैं, जिसमें कोई साइक्लिक चेन नहीं रहती है इसके अंदर में। तो यहाँ पे आप क्लासिफिकेशन देख सकते हैं organic compound का, जैसे कुछ असाइक्लिक यानी कि OPEN CHAIN रहते हैं, इसका फर्दर और क्लासिफिकेशन रहते हैं, जैसे कि OPEN CHAIN में अल्केन्स हो गया, अल्कीन्स हो गया और अल्काइंस का हो गया। और वहीं दूसरे तरफ होता है साइक्लिक या फिर जो CLOSE CHAIN या फिर जो जिसमें कि रिंग के स्ट्रक्चर होते हैं। तो ये दो मेजर हैं organic compound के जो इनका क्लासिफिकेशन। और फर्दर देखिए जैसे कि जो साइक्लिक चेन होते हैं या CLOSE CHAIN जो होते हैं, तो इसमें भी फर्दर क्लासिफिकेशन इनका होता है। कुछ जैसे कि होमोसाइक्लिक होते हैं और कुछ होता है हेट्रोसाइक्लिक होते हैं। तो ये सारा चीज़ हम लोग यहाँ पे एक एक करके स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे जो है हम लोग सबसे पहले OPEN CHAIN या फिर जो असाइक्लिक कंपाउंड्स होते हैं उसके बारे में स्टडी करेंगे। तो देखिए ये ऐसे कंपाउंड्स होते हैं कि जिनमें, जिनमें है जो कार्बन के ओपन चेन्स होते हैं, यानी कि जो मॉलिक्यूल्स होते हैं इसमें, तो उसमें जो कार्बन एटम जो रहेंगे तो उनमें जो है OPEN CHAIN रहेगा। तो इसमें देखिए जो OPEN CHAIN जो रहते हैं इसमें, तो वो मे बी आइदर आपका जैसे स्ट्रेट चेन हो सकता है, यानी कि एक ही स्ट्रेट चेन में हो सकता है, या फिर जो है वो ब्रांचिंग में होते हैं। ब्रांचिंग कहने का मतलब है कि जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक कार्बन एटम दूसरे कार्बन एटम से, उसके बाद फिर से एक कार्बन फिर तीसरे कार्बन से है, तो इस तरीके से ये जो है ब्रांचिंग बनाए हुए रहते हैं, जिसमें से रिंग टाइप का स्ट्रक्चर नहीं रहेगा। रिंग आप जैसे देख सकते हैं कि ये जो रहते हैं पूरा एक जैसे क्लोज स्ट्रक्चर रहते हैं इसके, तो इस टाइप का नहीं रहेगा। इसमें सारा जितने भी रहेंगे तो वो आपको OPEN CHAIN रहेगा, मे बी वो स्ट्रेट चेन रहेगा या फिर ब्रांचिंग ही रहेगा, लेकिन वो आपका जैसे कि इसमें ओपन रहेगा, कोई भी रिंग स्ट्रक्चर इसमें नहीं रहेंगे, OPEN CHAIN या फिर जो असाइक्लिक कंपाउंड्स होते हैं इस तरीके से। तो, तो इनको जो है एलिफेटिक कंपाउंड्स भी बोला जाता है। तो इसके एग्जाम्पल आपका जैसे हो गया OPEN CHAIN का, अल्केन्स का हो गया, अल्कीन्स का हो गया, अल्काइंस का हो गया। तो इन जितने भी ये सारे जो है आप इनका स्ट्रक्चर यदि आप बनाएँगे तो ये जितने भी होंगे तो या आइदर या तो स्ट्रेट चेन के होंगे या फिर इनका ब्रांचिंग होगा, लेकिन किसी में भी आपको जो है साइक्लिक यानी कि जो है रिंग नहीं स्ट्रक्चर बनेगा इनका। तो आपको जो है यहाँ पे ये एग्जाम्पल भी याद रखना है साथ में कि जो अल्केन्स या अल्कीन्स या अल्काइंस है तो ये किस तरह का जैसे इनमें अंदर में एक चेन होती है, तो ये OPEN CHAIN को होते हैं या फिर जो असाइक्लिक कंपाउंड से होते हैं। तो इस तरह से जो है आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब देखिए हम लोग यहाँ पे आगे देखते हैं सेकेंड वाला जो है आपका इसमें CLOSE CHAIN का, या फिर इसको हम लोग साइक्लिक भी बोलते हैं या फिर इसको रिंग कंपाउंड भी बोलते हैं, क्योंकि इनके अंदर में जो है रिंग टाइप का स्ट्रक्चर होती है। तो ये देखिए इनके अंदर में क्या रहेगा, जैसे CLOSE CHAIN रहेगा और रिंग का स्ट्रक्चर रहेगा इनके अंदर में, यानी कि जो मॉलिक्यूल्स रहते हैं इसके एटम्स के। तो, तो ये फर्दर देखिए और भी जैसे बहुत टाइप्स इसके होते हैं, लेकिन मेजरली जो क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं आपके, तो वो जो है वो हम लोग इसका स्टडी करेंगे। तो जिसमें कि आपका पहला है एलिसाइक्लिक कंपाउंड और दूसरा एरोमेटिक कंपाउंड्स का।
तो देखिए जो एलिसाइक्लिक जो कंपाउंड जो होते हैं ये, तो ये वो कंपाउंड्स होते हैं कि जिनमें है कि जैसे रिंग का स्ट्रक्चर तो रहेगा, लेकिन इसमें जो है कार्बन के जो एटम्स रहेंगे इसमें वो थ्री या फिर थ्री से अधिक रहेंगे इसके अंदर में। तो यहाँ पे आप जैसे स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं यहाँ पे इनका, जैसे ये साइक्लोप्रोपेन का हो गया या साइक्लोहेक्सेन का हो गया, तो इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक रिंग का स्ट्रक्चर बना हुआ है। और वहीं जो एरोमेटिक जो कंपाउंड्स होते हैं तो इनके अंदर में जैसे साइक्लिक सिस्टम तो रहेगा, लेकिन इसमें एटलीस्ट जो है एक बेंजीन रिंग रहेगा। अब बेंजीन रिंग देखिए जैसे इसमें होता है, इसका स्ट्रक्चर होता है सी सिक्स एच सिक्स का, तो ये एक स्ट्रक्चर तो उसमें रहेगा ही रहेगा, यानी कि इसका जो पेरेंट मेंबर जो रहेगा इस फैमिली का वो रहेगा इसका बेंजीन रहेगा, इसको बोलेंगे हम लोग। उसके अंदर में मतलब एटलीस्ट तो ये तो रहेगा ही रहेगा। तो ये हो जाएंगे एरोमेटिक कंपाउंड जिसमें कि एक बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग उसमें रहेगी। तो ये डिफरेंसेस जो है आपको करने में यहाँ पे आना चाहिए और इसी से ही क्वेश्चन आपका पूछा जाता है एग्जाम में। और वहीं पे देखिए जो तीसरा क्लासिफिकेशन है CLOSE CHAIN या फिर जो साइक्लिक कंपाउंड जो होते हैं तो वो है हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड। तो ये ऐसे कंपाउंड होते हैं कि जिनके अंदर में रिंग के at least two different members इसमें प्रेजेंट होने चाहिए। जैसे कि आप फिगर में देख सकते हैं यहाँ पे टू डिफरेंट रिंग्स के मेंबर प्रेजेंट है, उसी तरीके से इसमें थ्री डिफरेंट जो है रिंग्स के मेंबर जो है इसमें प्रेजेंट है। तो ये कहलाएंगे हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड। अब यहाँ पे जो है हम लोग होमोलोगस सीरीज के बारे में हम लोग समझेंगे, जो कि ये भी आपका इंपॉर्टेंट है और इनके कैरेक्टरिस्टिक्स जो है क्वेश्चन आपके डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। तो देखिए होमोलोगस सीरीज हम लोग वैसे सिमिलर कंपाउंड्स को हम लोग बोलते हैं जिनका जो है जो भी मेंबर्स इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं तो उनमें जो है सेम functional group रहेगा और उनका जो केमिकल प्रॉपर्टीज भी जो होता है तो वही सेम होती है। यानी कि ऐसे कंपाउंड कि जिनका जो है functional group भी सेम रहेगा और केमिकल कैरेक्टरिस्टिक भी सिमिलर रहेगा, तो उनको बोलते हैं हम लोग होमोलोगस सीरीज। तो देखिए जो होमोलोगस सीरीज होते हैं तो ये जो है बहुत सारे जो कंपाउंड्स होते हैं जिनका हम लोग नामांकन देते हैं जिनके अंदर में सिमिलरिटीज रहती है। तो कोई भी जैसे होमोलोगस सीरीज रहती है तो उसके बीच में जो दो कंसेक्यूटिव जो मेंबर्स रहेंगे तो उसके बीच में जो डिफरेंस होती है तो वो होता है सी एच टू ग्रुप का। तो ये एक जनरल एक मॉलिक्यूलर फार्मूला है जो कि क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है कि जैसे कोई भी दो कंसेक्यूटिव मेंबर्स है होमोलोगस सीरीज के तो उसके बीच में जो डिफरेंस होता है केमिकल फार्मूला का तो वो कौन सा होगा, तो वो होगा आपका सी एच टू ग्रुप का, जो कि हम लोग आगे भी इसको स्टडी करेंगे हम लोग। अब इसके अंदर में देखिए जितने भी मेंबर्स होते हैं होमोलोगस सीरीज के तो उनको होमोलोगी भी बोला जाता है। अब जैसे इसके कुछ एग्जाम्पल आपके हो गए, अल्कोहल फैमिली का हो गया, तो अल्कोहल फैमिली के जैसे यहाँ पे नाम आपका दिया हुआ जैसे मिथाइल अल्कोहल है, इथाइल अल्कोहल है, उसके बाद प्रोपाइल अल्कोहल है, ब्यूटाइल अल्कोहल है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि जो है इसके अंदर में सेम functional group इसमें जैसे अल्कोहल लगा हुआ है, लेकिन ये जो है क्या है एक सीरीज में है। जैसे कार्बन एटम अगर इसमें एक है तो आपका जैसे मिथाइल अल्कोहल हो गया, और वहीं दो है तो ये इथाइल अल्कोहल हो गया, जैसे कि हम लोग वन टू थ्री करके अल्केन चेन का हम लोग नामकरण देते हैं उसको।
तो आइए अब हम लोग यहाँ पे जो है होमोलोगस सीरीज़ के बारे में कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं कि जिनसे कि आपका क्वेश्चन डायरेक्ट ये आ जाता है। तो सबसे पहला देखिए कैरेक्टरिस्टिक है इसका कि जितने भी मेंबर्स होते हैं होमोलोगस सीरीज़ के, तो उनको जो है हम लोग एक जनरल फार्मूला से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे एग्जांपल लिया अल्कोहल फैमिली का, तो इनको जो है जितने भी अल्कोहल फैमिली के मेंबर होंगे तो उनका एक जो है एक फार्मूला होता है C N H two N plus one और साथ में अल्कोहल लगा हुआ रहेगा। तो इसमें यदि हम लोग एन का वैल्यू जो है वन टू थ्री अगर हम पुट करते जाएंगे तो अगर वन पुट करते हैं तो मिथाइल अल्कोहल मिलेगा, उसी तरीके से टू पुट करते हैं इथाइल अल्कोहल, उस तरीके से जो है आपका बढ़ता जाएगा। एन थ्री रखे तो उसके बाद ब्यूटाइल अल्कोहल होगा। तो इस तरीके से सीरीज इसके रहते हैं, लेकिन सभी में आप देख सकते हैं कि जो अल्कोहल जो फैमिली है वो लगा हुआ ही रहेगा और दो सक्सेसिव जो मेंबर्स रहेंगे तो उसके बीच में जो डिफरेंस रहेगा सी एच टू का रहेगा, या फिर उनके बीच में जो है 14 एटॉमिक मास यूनिट का डिफरेंस रहेगा, क्योंकि आप इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा सी एच टू का जो एटॉमिक मास तो ये 14 ही आ जाएगा। तो दोनों तरीके से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं कि जो दो, दो जो सक्सेसिव मेंबर्स होते हैं होमोलोगस सीरीज के, तो उसके बीच में जो है डिफरेंस कितना का होता है। तो यदि आपका जैसे केमिकल फार्मूला से दिया हुआ तो सी एच टू का रहेगा, लेकिन अगर एटॉमिक मास का यूनिट का अगर पूछा जाएगा तो आपका फोर्टीन एटॉमिक मास यूनिट की जो है उसमें डिफरेंस होती है। तो ये एक मेजर क्वेश्चन है जो कि पूछा गया हुआ किसी ने एग्जाम में। फिर उसके बाद देखिए तीसरा प्रॉपर्टी है कि जैसे डिफरेंट जो भी मेंबर्स होते हैं होमोलोगस सीरीज के इस फैमिली के, तो उनका जो है कॉमन functional group होती है। जैसे हमने यहाँ पे अल्कोहल का एग्जांपल लिया था, तो जितने भी एक मेंबर के रहेंगे जो अल्कोहल जिसमें प्रेजेंट रहेगा तो उसमें ओ एच functional group जो है वो सभी में कॉमन रहेगा। अब देखिए हम लोग जैसे कि स्टडी करेंगे जितने भी organic compounds होते हैं तो उनको जो है नामकरण दिया जाता है, उनका नोमेनक्लेचर किया जाता है। तो यहाँ पे वो उस तरीके से बहुत सारे टेक्निक्स होते हैं इनको नोमेनक्लेचर करने के लिए, ताकि जो हम इनको प्रॉपरली स्टडी कर सके, क्योंकि अगर उनका नाम नहीं रहेगा तो ये जो पढ़ना है उनके प्रॉपर्टी या फिर जो है उनको समझना, तो ये बहुत ही कम्प्लेक्स, कम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है। यानी कि उसका अगर सिस्टमेटिक वे में हमको स्टडी करना है तो उनका नोमेनक्लेचर किया जाता है जितने भी डिफरेंट क्लास होते हैं organic compound के। तो यहाँ पे जो है हम लोग सबसे पहले एलिफेटिक कंपाउंड का देखेंगे और इनका किस तरीके से नोमेनक्लेचर किया जाता है, कौन-कौन से टेक्निक होते हैं, तो वो चीज़ हम लोग इसको यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए कि जो नोमेनक्लेचर किया क्यों जाता है। नोमेनक्लेचर हम लोग इसलिए करते हैं ताकि जो है कोई भी organic compound है तो उसको जो है प्रॉपरली असाइन कर सके और उसके बाद जो है हम लोग उसको आइडेंटिफाई कर सके और उसका सिस्टमेटिक वे में स्टडी कर सके हम लोग। तो इसके लिए जो है एक सर्टेन स्टैंडर्ड रूल्स फॉलो किया जाता है। तो देखिए जो एलिफेटिक कंपाउंड जो होते हैं यहाँ पे, जैसे कि हमने स्टडी किया था एलिफेटिक कंपाउंड्स के बारे में, तो इनका जैसे नामकरण नोमेनक्लेचर किया जाता है तो दो सिस्टम जो है इनको नेमिंग करने के लिए जनरली हम लोग यूज़ करते हैं। तो पहला है ट्रिवियल सिस्टम और दूसरा है आईयूपैक सिस्टम है।
तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे ट्रिवियल सिस्टम के बारे में जो नोमेनक्लेचर किया जाता है। तो देखिए अर्लियर डेज में जितने भी organic compounds थे, जो मतलब कि जैसे ये जो डिराइव हुए थे, तो वो जहाँ से सोर्स है, जो भी सोर्स है उनका जैसे नेमिंग किया, जो भी सोर्स है वो डिराइव हुए थे तो वहीं से नेमिंग उनका कर दिया गया था। जैसे यूरिया की हम बात करते हैं तो यूरिया जो है इसका नाम पड़ा था क्योंकि ये कंपाउंड जैसे ऑब्टेन किया गया था मैमल्स के जो यूरिन होते हैं उसी से, तो वहीं देखिए यूरिन है तो वहीं से नाम इसका पड़ गया यूरिया। तो यानी कि ट्रिवियल सिस्टम हम लोग इस तरीके का स्टैंडर्ड फॉलो करते हैं हम लोग कि जो भी सोर्स है, जो भी कंपाउंड ऑब्टेंड हुआ है तो वही नाम उसका दे देना, मतलब उसी तरीके से उसके नाम देते हैं हम लोग, या मिलता जुलता नाम रहता है उसी से। वही एग्जाम्पल दूसरा आप देखिए, जैसे मिथाइल अल्कोहल है, तो ये मिथाइल अल्कोहल जैसे ये तो अदर नेम है आजकल का, लेकिन पहले जो है इसको बोला जाता था वुड स्पिरिट बोला जाता था, क्योंकि ये जो है एक जैसे डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन जब वुड का हम लोग करते हैं तो उसी से ऑब्टेंड हुआ था, तो उसी के प्रोडक्ट जो है ये ऑब्टेंड हुआ था, तो और उसी का नाम दे दिया गया था वुड स्पिरिट। तो वुड से ऑब्टेंड हुआ तो वुड स्पिरिट। तो ये सारे क्या है, ये ट्रिवियल सिस्टम है। तो ट्रिवियल सिस्टम यहाँ पे नोमेनक्लेचर देने का मतलब क्या होता है कि ये एक सिस्टमेटिक वे ऑफ नोमेनक्लेचर हो गया, यानी कि जो भी सिस्टम से हमने उसको ऑब्टेंड किया उसी से मिलता जुलता उसका नाम हमने दे दिया यहाँ पे। तो ये जो है ट्रिवियल सिस्टम हो गया आपका। तो ये बेसिकली एक कॉमन नेम होता है या फिर जैसे ट्रिवियल नेम आपका हो गया। तो इस तरीके का जो नोमेनक्लेचर होता है तो उसको बोलते हैं हम लोग ट्रिवियल सिस्टम। तो ये जो है उतना ज़्यादा जैसे कि ये फेमस नहीं हो पाया क्योंकि इसमें कन्फ्यूजन बहुत सारे होते थे कि जैसे और भी इनसे सिमिलर कंपाउंड अगर मिलते जुलते रहते थे तो उनको हम लोग जो है नाम क्या दे। तो उसी के बाद जो है फिर आईयूपैक सिस्टम का सिस्टम का जैसे आया, रूल्स आया कि हम कोई भी कंपाउंड है तो उसको हम कैसे हम लोग याद रख सकते हैं बहुत ही सिस्टमेटिक वे में। तो यहाँ पे कुछ जैसे आपके दिए हुए हैं कॉमन नेम्स दिए हुए हैं जो पॉपुलर हुए थे जो भी organic compound उस दौरान जो ट्रिवियल सिस्टम बेस्ड पे है। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं सी एच फोर का है तो इसका कॉमन नेम होता है मीथेन होता है। और वहीं पे जैसे अगला आपका सी टू एच फोर का है तो इसको इथिलीन बोला जाता है। और वहीं एसिटिलीन जो है तो ये सी टू एच टू होता है। तो इस तरीके से और भी आपका दिया हुआ है, तो यहाँ पे देख लेना इन सभी को, ये आपका दिया हुआ है जो कॉमन नेम इसके होते हैं उसके बेसिस पे, यानी कि जो ट्रिवियल सिस्टम के बेसिस पे जो नामकरण इनका रखा गया था। तो देखिए जो ट्रिवियल सिस्टम था नोमेनक्लेचर का, तो वो जो है उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं था, क्योंकि देखिए बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं कि जो कि हम लोग एक सीरीज में उनको नाम याद रखना रहता, याद रखना होता है। जैसे अल्केन का ही हो गया तो उसके बहुत सारे एक लंबा सीरीज होता है, अप टू लेके वन से लेके टेन तक का। यहाँ पे आप जैसे फिगर में देख सकते हैं, हम लोग आगे इसको हम लोग समझेंगे यहाँ पे। तो उसी को जो ट्रिवियल सिस्टम है उसको रेशनलाइज करने के लिए जो है एक नया सिस्टम जो है अडॉप्ट किया गया था, जो कि इंटरनेशनल कांग्रेस ऑफ केमिस्ट के द्वारा हेल्ड किया गया था जेनोवा में 1892 में। तो यहाँ पे जो है कुछ ये सर्टेन यूनिफॉर्म रूल्स ये लेके आए कंपाउंड्स का नामांकन करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए जो ये रूल्स जो फॉलो किया गया था इसमें जो है तो वो उनका नाम रखा गया था आईयूपैक सिस्टम। तो इसका जैसे कभी फुल फॉर्म आपसे पूछ लिया था तो इसका फुल फॉर्म होता है international union of pure and applied chemistry. तो इसमें देखिए किस तरीके से नामांकन किया गया था। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं अल्केन्स का, तो अल्केन्स देखिए ये एक स्ट्रेट चेन का ये कंपाउंड्स होते हैं जिसमें कि जितने भी इसके कंपाउंड रहेंगे तो सभी में जो सफिक्स जो रहेगा तो सभी में आपका ए एन ई उसमें लगा ही रहेगा। सफिक्स हम लोग बोलते हैं जो, जो कि बाद में लगा रहता है, जैसे आपका मीथेन हो गया, इथेन हो गया, प्रोपेन हो गया, ब्यूटेन हो गया। तो इन सभी में आप देख रहे हैं कि लास्ट में जो है सफिक्स ए एन ई उसमें तो लगा ही रहेगा और प्रीफिक्स जो है तो वो डिपेंड करेगा कि नंबर ऑफ कार्बन एटम उसमें कौन कितने हैं, तो उसके बेसिस पे प्रीफिक्स लगाई जाती है। तो ये इसके कुछ स्टैंडर्ड रूल्स होते हैं जिससे कि इनको पढ़ना या फिर इनको नामांकन करना या फिर इसको जानना आसान हो गया आईयूपैक सिस्टम के द्वारा। तो इसके जैसे कुछ एग्जांपल आपके दिए हुए हैं, फर्स्ट जो फ्यू मेंबर्स होते हैं तो ये अकॉर्डिंग टू आईयूपैक सिस्टम के जो अकॉर्डिंग ये नामांकन दिया गया है अल्केन के जो सीरीज होते हैं इसमें, जिसमें कि आपका ए एन ई जो रहेगा इसका सफिक्स रहेगा और इसमें वर्ड रूट रहते हैं जो लगा रहता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे अगर number of carbon atoms one है तो उसमें प्रीफिक्स जो है मिथ लगा रहेगा, जैसे एग्जाम्पल मीथेन का हो गया। और वहीं देखिए कार्बन एटम दो रहेगा तो वो ईथ रहेगा और अगर अल्केन चैन है तो वो आपका इथेन रहेगा उसका। अब उसी तरीके से देखिए तीन रहेगा तो प्रोप हो जाएगा, फोर अगर रहेगा कार्बन एटम तो उसका जो प्रीफिक्स रहेगा वो बी ओ टी से, यानी कि जो ब्यूटेन आपका रहेगा तो वो स्टार्ट होगा। उसी तरीके से अगर जैसे पाँच है कार्बन एटम तो पेंट रहेगा, अगर छः है तो हेक्स रहेगा, सेवन है तो हेप्ट रहेगा और एट है तो ऑक्ट रहेगा आपका, नाइन है तो नॉन रहेगा और टेन है तो इसमें डेक रहेगा। और इसी से जो है बाद में अगर अल्केन सीरीज का है तो उसमें ए एन ई सफिक्स लग जाएगा, तो वही मीथेन, इथेन और प्रोपेन, ब्यूटेन हो गया। तो इस तरीके से सीरीज आपका चलता है। और वहीं पे देखिए अगर अल्कीन सीरीज का रहेगा जिसमें कि सफिक्स जो रहेगा वहाँ पे ई एन ई लगा रहेगा, जो डबल बॉन्ड होते हैं जिसके में, तो ये आप उन सभी से बना सकते हैं। एक कार्बन एटम है तो आपका मिथीन हो जाएगा। अब चेंजेस यहाँ पे क्या होगा, सफिक्स में ई एन ई उसमें लग जाएगा और वहीं पे अल्काइन रहेगा तो उसमें वाई एन ई सफिक्स लग जाएगा और बाकी जो प्रीफिक्स जो रहेंगे तो वो सारे आपके कार्बन एटम जैसे वन है तो वो आपका मिथाइन आपका हो जाएगा। वही मिथाइन तो सॉरी उसमें होता नहीं है, और चाहे अल्कीन सीरीज में वो आपका स्टार्ट इथाइन से या फिर इथिन से स्टार्ट होती है। ये जो मीथेन आपका है तो ये केवल मतलब कि जो है अल्केन सीरीज का ही स्टार्ट होता है। तो ये चीज़ आपको मैंने ऑलरेडी बताया भी था। तो इस तरीके से देखिए नामांकन किया जाता है आईयूपैक सिस्टम का। तो इससे क्या हो रहा है कि जैसे कोई भी नामनक्लेचर हम लोग देते हैं तो ये आसान हो गया, कोई भी सीरीज होता है एक जैसे कि अल्केन का ही हो गया, क्योंकि ये ट्रिवियल सिस्टम से इनको याद करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होती थी पहले, तो इसीलिए आईयूपैक सिस्टम ये जो है ये जो है अप्लाई किया गया था। अब यहाँ पे वही जैसे एग्जांपल हमने कॉमन लिया हुआ है सिंपलेस्ट चेन का जो अल्केन का होता है वो आपका जैसे मीथेन हो गया सी एच फोर। अब इसी तरीके से जैसे अगर नाइन कार्बन एटम रहेगा अल्केन सीरीज का तो उसका नामांकन उसको बोलेंगे हम लोग नोनेन बोलेंगे हम लोग। तो इसको आप लोग जैसे लिख भी सकते हैं जो केमिकल फार्मूला होता है अल्केन, अल्कीन और अल्काइन का। तो ये चीज़ मैंने आपको ऑलरेडी हाइड्रोकार्बन्स वहाँ पे दे दिया है, तो वहाँ से जब आप लोग उसको सीख सकते हैं।
अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है कि what is the IUPAC name of tert butyl bromide. तो यहाँ पे देखिए आपका कॉमन नेम दिया हुआ है टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन आईयूपैक पूछा, आईयूपैक सिस्टम में जो है इसका किस तरीके से नामकरण किया जाता है। तो देखिए इस तरीके के क्वेश्चन का आपको याद ही रखना होगा, क्योंकि ये बहुत सारे जो हैं इसके जैसे कि स्ट्रक्चर होते हैं, यानी कि आपको सीरीज में याद रखना होगा, तो उतना ज़्यादा डेप्थ में आपको पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। जो इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आए हुए हैं तो वो अगर रिपीट हो जाते हैं तो ये आप इसको डायरेक्टली याद रखना है इसको। तो देखिए जो टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड होता है तो इसको हम लोग आईयूपैक सिस्टम में इसको हम लोग लिखेंगे two bromo two methyl propane. तो ये जो है आप यहाँ पे स्ट्रक्चर भी आप देख सकते हैं इसका, जैसे कि इसमें दो ब्रोमो और दो मिथाइल और प्रोपेन का ये स्ट्रक्चर आपका रहेगा इसके अंदर में। तो ये इसका देखिए राइट, आप जो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, two bromo two methyl propane. तो ऑप्शन टू जो है आपका ये करेक्ट हो जाएगा इसका। फिर देखिए वहीं अगला क्वेश्चन आपका है कि how many hydrogen atoms are present in chloropropane. तो क्लोरोप्रोपेन में कितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स जो प्रेजेंट होते हैं। तो इसमें देखिए सबसे पहले तो आपको इसमें ये चेन पहचाना होगा, जैसे प्रोपेन आपका है तो ये अल्केन सीरीज का, जिसमें कि कार्बन एटम इसमें प्रोपेन में क्या रहता है, थ्री रहते हैं। तो इसमें जो है प्रोपेन में आपका क्या है, कार्बन एटम इसमें थ्री तो रहेंगे ही आपके। और अल्केन है तो अल्केन का फॉर्मूला आप जानते हैं कि C N H two N plus two होता है। तो जब आप यहाँ पे एन के वैल्यू थ्री रखिएगा तो इसके चलते जो हाइड्रोजन एटम रहेंगे वो आपका एट हो जाएगा। लेकिन इसमें आपका क्लोरो जो है एक ग्रुप ऑलरेडी लगा हुआ है, तो एक हाइड्रोजन एटम रिप्लेस होकर वहाँ पे क्लोरीन हमको लगाना होता है। तो इस तरीके से अब हाइड्रोजन एटम कितना रहेगा इसमें, तो टोटल सेवन रहेगा, जैसा कि आप स्ट्रक्चर में आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरीके से हाइड्रोजन कितना रहेगा इसके अंदर में, तो सेवन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे आपसे मान लीजिए कि क्लोरोब्यूटेन का या फिर और भी जो भी रहेगा तो उस तरीके से पूछेगा तो आपको वो याद रखना है जितने नंबर ऑफ कार्बन एटम्स होते हैं और जो वो आपके सफिक्स जो लगते हैं उस या प्रीफिक्स जो लगते हैं आपके, तो वो आपको याद रखना है वहाँ पे। फिर वही अगला क्वेश्चन देखिए कि formula for hexamethylene diamine is. तो आपको यहाँ पे फार्मूला पूछा गया हुआ है हेक्सामिथिलीन डाई एमीन का। तो देखिए जो हेक्सामिथिलीन डाई एमीन का जो ये organic compound है, तो जिसका फार्मूला होता है H two N C H two whole six H N H two. तो ये आप देख लीजिए किसमें आपका ये दिया हुआ है। तो इसका देखिए जो राइट आंसर आपका होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका। अब आइए हम लोग यहाँ पे देखते हैं जितने भी मेजर जो ऑर्गेनिक functional group जो होते हैं तो इनसे क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। जैसे इसमें आपसे पूछ लिया जाता है कि इसका functional group क्या होता है अल्कोहल का, या फिर जैसे फिनॉल का हो गया, और इनका जो आईयूपैक एंडिंग जो होती है वो क्या होती है। तो इस तरीके से जो मेजर जो ऑर्गेनिक functional group जो होते हैं जो आपको स्टडी करना है और जो एग्जाम में पूछे आते हैं, तो वो आपका जैसे अल्कोहल का हो गया, फिनॉल्स का हो गया, ईथर्स का है, अल्डिहाइड्स का है, कीटोन्स का है, कार्बोक्सिलिक एसिड का है और ईस्टर्स का है। तो इनका यहाँ पे जो है लिस्ट आपका प्रोवाइड किया गया है, यानी कि ये जो कंपाउंड है इनका जैसे आईयूपैक सफिक्स क्या होती है जो हम लोग इसके लास्ट में लगती है, और जो है ये functional group किस तरीके से इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो यहाँ पे वो सारा लिस्ट आपका दिया हुआ है। तो पहले देखिए जैसे अल्कोहल है, तो अल्कोहल के साथ में आपके जो भी इसके functional group होते हैं तो वो आपका जैसे कि इसमें OH लगा रहेगा और इधर जो भी कंपाउंड आपका कुछ भी आर के जगह पे यहाँ पे हो सकता है, जैसे मिथेनॉल आपका हो गया, इसके अलावा जैसे आपका प्रोपेनॉल हो गया। तो इसमें जो, जो भी रहेंगे तो आईयूपैक जो एंडिंग रहेगा, जितने भी अल्कोहल ग्रुप रहेंगे तो वो OL रहेगा, इसके जो आईयूपैक एंडिंग रहेंगे। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। और वहीं पे देखिए जो फिनॉल से जो रहेंगे इसके अंदर में, तो इसका जो functional group जो रहेगा आपका, तो एक बेंजीन रिंग के साथ OH ग्रुप जुटा हुआ रहेगा। तो ये इसका functional group है, जो स्ट्रक्चर आपका इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि functional group फिनोल्स का कौन सा होता है, तो ये आप लोग याद रखना पर्टिकुलरली। और इसका आईयूपैक एंडिंग जो होगा तो उसमें फिनोल रहेगा आपका। और वहीं देखिए जो ईथर्स के रहेंगे तो ईथर्स में जो आपका है तो जैसे आपका इधर एक कंपाउंड रहेगा, इधर एक और बीच में से ओ आपका रहेगा इसमें, तो इसका जो आईयूपैक एंडिंग हुआ वो ईथर रहेगा। उस तरीके से और भी आपका दिया हुआ जैसे अल्डिहाइड का हो गया, तो इसका आप स्ट्रक्चर आप functional group आप यहाँ देख सकते हैं, ये आपका इस तरीके से रहेगा और इसका जो आईयूपैक एंडिंग है वो ए एल के साथ रहेगा। तो इसमें आपको अल्कोहल का और अल्डिहाइड का इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, अल्कोहल में ओ एल होता है और इसमें ए एल रहेगा आपका अल्डिहाइड में। तो ये चीज़ आप लोग यहाँ पे अच्छे से ध्यान से देखना है इसको। और वहीं देखिए जो कीटोन्स के जो होता है तो इसमें देखिए आईयूपैक एंडिंग इसमें ओ एन ई का होता है और functional group इसका जो है आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ओ के साथ डबल बॉन्ड रहेगा और यहाँ पे जैसे आपके दो कंपाउंड आपके रहेंगे इसमें लगा हुआ। उसी तरीके से कार्बोक्सिलिक एसिड है तो इसमें देखिए सी डबल ओ एच रहेगा आपका और साथ में जो एक organic compound इसमें लगा हुआ रहेगा आपका यहाँ पे। और इसका जो आईयूपैक एंडिंग होगा तो वो इसमें ओइक एसिड आपका रहेगा सभी में। और वहीं देखिए ईस्टर का है तो ईस्टर में यहाँ पे जो इसका आईयूपैक एंडिंग होगा वो ए टी ई से रहेगा आपका और इसका functional group जो आपका दिया हुआ है तो ये सारे आपको याद रखना है। और इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे। क्वेश्चन आपका यही रहेगा कि जो कीटोन्स है उसका functional group करेक्ट कौन सा है, तो आप लोग ये स्ट्रक्चर याद रखना। और इसका आईयूपैक एंडिंग क्या होता है तो ओ एन ई इसका हो जाएगा। तो यही सारा चीज़ जो है हमने लिया हुआ है, इंपॉर्टेंट जो लिस्ट आपका है जो functional group से पूछे जाते हैं आपके, तो ये आप लोग इतना ही से आपके आते हैं एग्जाम में। और अगर मान लीजिए कि जैसे आपसे और भी पूछ लिया जाता है तो यहाँ पे जो है जितने भी इंपॉर्टेंट functional group होते हैं और उसके जो भी सफिक्स लगते हैं उसके अंदर में, तो हमने यहाँ पे सारा कुछ ले लिया है। तो आप लिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे अल्कीन्स का है तो अल्कीन्स में जो सफिक्स या जो प्रीफिक्स जो लगा जाता है इसके अंदर में, हालांकि जो अल्कीन्स है तो इसमें आपका जैसे कि सफिक्स लगता है तो वो ए एन ई रहेगा और इसका functional group यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया हुआ है। उसी तरीके से अल्कीन्स का है तो इसमें जो सफिक्स रहेगा वो ई एन ई रहेगा और स्ट्रक्चर भी आप यहाँ पे देखते चलना सभी का। और जैसे हेलो अल्कीन्स आपका है तो इसमें जो है हेलो आपका लग, इसमें लगेगा आपका ये प्रीफिक्स लगेगा। और वहीं अल्कोहल जो रहते हैं तो इसमें देखिए आपका रहेगा इसमें सफिक्स लगा रहेगा आपका ओ एल का। और वहीं ईथर्स है तो इसमें जैसे अल्कोक्सी रहेगा आपका। उसी तरीके से अल्डिहाइड का एल रहेगा उसमें, यानी कि ये सफिक्स आपके रहेंगे। कीटोन्स है तो इसमें भी सफिक्स ओ एन ई रहेगा। कार्बोक्सिलिक एसिड है तो इसमें ओइक एसिड रहेगा। एमीन्स है तो इसमें एमिनो या फिर जो है एमाइन आपका रहेगा। इसमें अगर उसमें प्रीफिक्स रहेगा तो एमिनो रहेगा और अगर सफिक्स लगा हुआ तो आपका एमाइन रहेगा। उसी तरीके जो एमाइड आपका रहेगा तो उसमें सफिक्स एमाइड लगा रहेगा। और वहीं देखिए जो नाइट्रिल्स है तो इसमें आपका नाइट्राइल लगा रहेगा सफिक्स। तो ये सारा चीज़ आपका लिस्ट दिया हुआ है और इसका जो functional group होता है तो आपको ये स्ट्रक्चर इस तरीके से याद रखना होगा। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ आपसे आइसोमेरिज्म के बारे में भी पूछा जाता है। तो आइसोमर्स हम लोग उसको बोलते हैं हम लोग कि जैसे दो या दो अधिक जो कंपाउंड जो होते हैं तो जिसका स्ट्रक्चर जो होता है यानी कि जो मॉलिकुलर फार्मूला जो होता है तो वो आपको सेम उसका दिखेगा, लेकिन उनका जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज होता है तो वो डिफरेंट होता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं आइसोमर बोलते हैं। और ऐसे कंपाउंड जो इस प्रॉपर्टी को पोजेस करते हैं हम लोग तो उसी को बोलते हैं हम लोग आइसोमेरिज्म बोलते हैं हम लोग। तो ये चीज़ डेफिनेशन आपको याद रखना है। अब आइए हम लोग यहाँ पे और क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन आपका है कि if O H group is attach to benzene ring the compounds form is. तो देखिए जब भी बेंजीन रिंग में अगर ओ एच ग्रुप अटैच रहता है तो उसको हम लोग बोलते हैं फिनोल बोलते हैं। तो ये स्ट्रक्चर आपने देखा भी था, मैंने आपको दिखाया था वहाँ पे, ये बेंजीन रिंग है उसमें जैसे अगर ओ एच ग्रुप लगा हुआ है तो आपको फिनोल हो जाएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन डी इसका हो जाएगा। और वहीं पे देखिए अगर ओ एच ग्रुप जो है तो ये अगर अटैच रहता है अल्कीन के साथ में, अल्केन के साथ में, तो आपका अल्कोहल हो जाता है। तो ये चीज़ आपने देखा भी था। तो आपसे क्वेश्चन किसी भी टाइप से पूछे तो अब आप लोग जो है ईजिली कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, compounds in which one hydrogen atom of an alkane is substituted by one halogen atom are called। तो इसमें देखिए मान लीजिए कोई अल्केन, अल्केन है, कोई भी कंपाउंड है, तो उसमें अगर एक हाइड्रोजन अगर उसमें से जैसे रिप्लेस होता है तो उसका जब सब्सटीट्यूट होकर एक हेलोजन एटम अगर आता है तो वो क्या कहलाएगा, तो इसको बोलते हैं हम लोग हेलो एल्केन्स बोलेंगे हम लोग। जैसे कि मान लीजिए मीथेन, सॉरी आपका कोई भी हो गया, आप लोग ले लीजिए उसमें क्लोरोप्रोपेन का ही आप ले लीजिए, तो उसमें प्रोपेन में क्या रहेगा, एक हाइड्रोजन हट, हाइड्रोजन एटम जो है वो हटेगा और उसका जगह पे जो है कोई भी हेलोजन एटम आपका आ जाएगा, मे बी क्लोरीन या फिर फ्लोरीन कोई भी रहेगा आ सकता है, तो उसको बोले हम लोग हेलो एल्केन्स बोलेंगे। अल्केन चेन तो रहेगा ही, लेकिन उसमें एक हेलोजन एटम आ जाएगा तो वो उसका नाम हो जाएगा हेलो एल्केन्स। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है कि methanoic acid is an example of, तो मिथनोइक एसिड ये एग्जांपल इसमें से किसका है, तो इसमें देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है अल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड या ईथर्स है। तो देखिए ओइक इसमें लगा हुआ है सफिक्स आपका, तो ये किसमें होता है, तो कार्बोक्सिलिक एसिड में होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका हो जाएगा। तो बिल्कुल इसी तरीके से जो है क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे एग्जाम में। तो इसमें आप यहीं से पहचान लिए इसमें कि जैसे functional group इसमें क्या है, ओइक लगा हुआ है, तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड का है।
नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि alcohols alcohol C N H two N plus one O H इसके फार्मूला होता है कि are formed by the attachment of. तो अल्कोहल जो है ये किस तरीके से फॉर्म होता है, इसमें क्या अटैचमेंट होगा? तो देखिए इसमें जो है ओ एच ग्रुप ये अटैच होता है हाइड्रोकार्बन चेन के साथ में, तो ये बन जाएगा अल्कोहल। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि what is the general formula of alkenes. तो अल्कीन्स का जनरल फार्मूला क्या होता है? तो देखिए जो अल्कीन्स होते हैं तो इसका जनरल फार्मूला होता है C N H two N होता है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और वहीं पे देखिए अल्केन्स का पूछता तो उसका होता है C N H two N plus two. अब इसमें से अगर हम प्लस टू को यह हटा दें तो यह बन जाएगा आपका अल्कीन्स का, और यदि इसमें माइनस टू लगा दें हम लोग तो वो बन जाएगा आपका अल्काइन का, जो कि आपका ऑप्शन सी में है। तो आपसे किसी भी का भी फार्मूला पूछेगा तो आप लोग इजीली बता सकते हैं। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है कि the general formula for amines is. तो एमीन्स का जनरल फार्मूला क्या होता है? तो देखिए एमीन वो होता है जिसमें कि एन एच ग्रुप आपका लगा रहेगा। तो इसमें देखिए ये आपका ऑप्शन सी में दिया हुआ है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी आपका हो जाएगा। तो इसी तरीके से जो है कुछ क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे एग्जाम में। तो यदि जितना हमने आपको यहाँ पढ़ाया हुआ तो यदि आप लोग उतना भी कर लेते हैं तो आपको जो है इसे और एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी एग्जाम में। तो चलिए दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और इसी तरीके से जो हम लोग CHEMISTRY का जो लेक्चर है आगे कंटिन्यू करते रहेंगे, और आप लोग पढ़ते रहिए और वीडियो को शेयर करते रहिए अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स के अमोंग में।